pm kisan samman nidhi yojana में जितने भी लाभार्थी ने नया रजिस्ट्रेशन किया था, यानी कि नया रजिस्ट्रेशन करने के बाद अब तक एक भी इंस्टॉलमेंट नहीं मिला, उन सारे लाभार्थी के लिए एक बड़ी अपडेट निकाल के आ चुका है। इस बार जो 16 नंबर का इंस्टॉलमेंट मिलेगा, ये 16 नंबर का इंस्टॉलमेंट ऐसे बहुत सारे किसान हैं जिन लाभार्थी को 100 परसेंट मिलेगा। दोस्तों, अगर आप भी kisan samman nidhi yojana के एक रजिस्टर्ड फार्मर है, आपको अब तक इंस्टॉलमेंट नहीं मिला और एफ टी ओ प्रोसेस नो बता रहे तो दोस्तों वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। इसी वीडियो में आप सभी को साथ कुछ एक इंफॉर्मेशन शेयर करने वाला हूँ, जो इन्फॉर्मेशन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले तो देखिए, ये जो लाभार्थी ने रजिस्ट्रेशन किया था 4 जनवरी 2026, मतलब kisan samman nidhi yojana की 2026 की पहली किस्त अब तक नहीं मिला, यानी कि पहली किस्त इसी महीने का लास्ट में आने का चांसेस है, लेकिन अभी तक फाइनल डेट अनाउंसमेंट नहीं किया है। और ये किसान ने 2026 की यानी कि इसी साल का पहली किस्त आने से पहले रजिस्ट्रेशन किया है। अभी ये किसान का मन में ये सवाल आ रहा है कि मुझे पैसा मिलेगा कि नहीं। और बहुत सारे ऐसे भी किसान हैं जिन किसान ने 2023 की लास्ट में आवेदन किया है, यानी कि 22 में किया है, लेकिन अब तक एक भी इंस्टॉलमेंट नहीं मिला। अभी वेरिफिकेशन के बारे में बात करें तो पर्सनल इन्फॉर्मेशन में ये लाभार्थी का देखिए, इसमें मोबाइल नंबर भी शो कर रहा है, रजिस्ट्रेशन किया हुआ डेट भी शो कर रहा है, फार्मर का फादर नेम भी शो कर रहा है जो मैंडेटरी नहीं है, इसमें एड्रेस वगैरह और फार्मर का नाम सब कुछ सही सही इसमें शो कर रहा है। मतलब ये लाभार्थी का पर्सनल इन्फॉर्मेशन में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। और ऊपर में एक अपडेट इसमें लिखा रहा है, देखिए जो बेनिफिशियरी स्टेटस, इसमें 2 फरवरी 2026 की लाइव स्टेटस मैंने ओपन करके आप सभी को दिखाने वाला हूं। अभी देखिएगा एलिजिबिलिटी स्टेटस की बात करें तो लैंड सेटिंग भी येस है, ई के वाई सी भी येस है, आधार बैंक सेटिंग स्टेटस भी येस है। तो दोस्तों ये किसान का एलिजिबिलिटी स्टेटस की जो कैटेगरी है सबको सही बता रहे हैं। और इसमें ई के वाई सी की जो अपडेट है 15 जनवरी 2026 में हुआ है। अभी हम देखेंगे पी ई के वाई सी की जो अपडेट तो 15 जनवरी 2026 में हुआ है, लेकिन पी एफ एम एस का तरफ से वेरिफिकेशन कब किया है। दोस्तों अगर आपको एक भी इंस्टॉलमेंट नहीं मिला तो दोस्तों ये वीडियो में आपको कुछ ना कुछ सही इन्फॉर्मेशन मिलने वाला है। दोस्तों वीडियो का अंत तक बना रहिएगा। चैनल पे पहले बार है तो जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, दूसरे किसान के पास जरूर शेयर कीजिएगा। अगर आपका मन में कोई भी सवाल है, आपके स्टेटस पर वीडियो बनानी चाहिए तो दोस्तों आप लोग मुझे व्हाट्सअप कीजिएगा, कमेंट की मदद से हम व्हाट्सअप नंबर फॉरवर्ड कर देंगे। अभी हम देखेंगे लेटेस्ट इंस्टॉलमेंट डिटेल्स की बात करें तो पहली इंस्टॉलमेंट अब तक नहीं मिला, पहली इंस्टॉलमेंट की कोई भी अपडेट इसमें लिखा नहीं आ रहा है, एफ टी अभी प्रोसीड नो बता रहे। उससे पहले हम जानेंगे ई के वाई सी के जो लास्ट डेट 15 जनवरी 2026 है और यह किसान ने 4 जनवरी 2026 में आवेदन किया है और पी एफ एम एस का तरफ से वेरिफिकेशन कब हुआ है और पी एफ एम एस स्टेटस पर क्या बता रहे हैं और ये लाभार्थी का जो स्टेटस पर पैसा जारी होने के लिए तैयारी हुआ कि नहीं और पहली किस्त ये लाभार्थी को मिलेगा कि नहीं, ये भी जानने के लिए दोस्तों अभी हम P F U dot pm Kisan की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके पीएफएमएस के लाइव स्टेटस को चेक करेंगे। देखिए दोस्तों फ्यू डॉट pm Kisan की जो लाइव स्टेटस है अभी ओपन नहीं होगा। pm Kisan का पोर्टल का तरफ से शायद कुछ अपडेट मिलेगा, जिसके लिए इसमें क्या बता रहा है, देखिए चार फरवरी 2026 तक ये वेबसाइट बंद रहेगा, यानी कि वेबसाइट ओपन होने में थोड़ा टाइम लगेगा। इसके लिए हम फ्यू डॉट pm Kisan जो लाइव स्टेटस है ये तो हम चेक कर नहीं सकते, लेकिन जो डीबीटी वाला स्टेटस है वो हम चेक कर सकते हैं। इसके लिए सभी लाभार्थी ये, ये वाली ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा। ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मैंने वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। और एक बात है दोस्तों, वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारी ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मिलेगा, उस पर जाके आप सभी लोग और भी जानकारी ले सकते हैं, मेरे पर्सनल व्हाट्सएप नंबर निकाल सकते हैं। तो दोस्तों ये वाली लिंक पर आने के बाद सबसे पहले इसमें कैटेगरी pm Kisan सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद इसमें डीबीटी स्टेटस पे आपको बेनिफिशियरी वैलिडेशन पर क्लिक करना होगा। उसके बाद एंटर बेनिफिशियरी कोड या ब्लैंक छोड़ना होगा। एंटर एप्लीकेशन आईडी की जगह आपको रजिस्ट्रेशन नंबर पेश करना होगा। उसके बाद इसमें जो भी कैप्सा है सेम कैप्सा इसी पर डाल के नीचे चार्ज वाली ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। करने के बाद देखिएगा इसमें बेनिफिशियरी डिटेल्स ओपन हो चुका है। ये लाभार्थी का देखिए एप्लीकेशन आईडी इसमें क्या बता रहे हैं, सब कुछ सही आ रहा है। इसमें आधार नंबर भी शो कर रहा है, account number, bank name, IFSC code show नहीं कर रहे। इसमें जो रिक्वेस्टेड डेट बता रहा है देखिए चार आठ जनवरी 2026 और ये लाभार्थी ने चार जनवरी 2026 में आवेदन किया था और पीएफएमएस की तरफ से अप्रूव भी हुआ था देखिए आठ जनवरी 2026 पर। तो दोस्तों किसान सम्मान निधि योजना में जिन लाभार्थी का अप्रूव का डेट इसमें शो कर रहा है और इसी पर अपडेट लिखा आ रहा है तो दोस्तों पक्का पैसा मिलेगा। अगर आपका इसमें अप्रूव डेट शो कर रहा है लेकिन इसमें क्रिएटेड आ रहा है उसके बाद भी आपको पैसा मिलेगा। अगर आपका इसमें अप्रूव डेट शो कर रहा है लेकिन इसमें आपका रिजेक्ट आ रहा है तो आपको पैसा नहीं मिलेगा। साफ साफ क्लियर है ये जो लाभार्थी ने 4 जनवरी 2026 में आवेदन किया था और 26 का जो पहली किस्त है ये लाभार्थी को मिलेगा, ये 100% गारंटी है। तो दोस्तों अगर आपका वेरिफिकेशन में इसमें रिजेक्ट आ रहा है मुझे व्हाट्सअप कीजिएगा। क्रिएटेड आ रहा है तो आपको पैसा मिलेगा। पैसा तब भी मिलेगा जब आपका अप्रूव बाय एजेंसी का डेट इसमें शो कर रहा है। अगर आपका अप्रूव बाय एजेंसी का डेट इसमें शो नहीं कर रहा है, इसमें सिर्फ एन ए करके लिखा आ रहा है, ब्लैंक आ रहा है और इसमें क्रिएटेड आ रहा है तो आपको पैसा नहीं मिलेगा। ये पॉइंट आउट आप ध्यान से कीजिएगा। मैंने काफ़ी टाइम एग्रीकल्चर में यानी कि मेरा सीनियर से बात करके इसका सॉल्यूशन निकाला है। बहुत सारे ऐसे भी किसान हैं जिनका क्रिएटेड आ रहा है, पैसा मिलेगा कि नहीं कंफ्यूज है, और बहुत ऐसे भी किसान है मेरे पास आज आया था तो सारे किसान का सिर्फ क्रिएटेड आ रहा था, आ रहा है उनका सब कुछ सही है, अपडेट नहीं आ रहा है। लेकिन जिन लाभार्थी का का अप्रूव बाय एजेंसी का डेट शो कर रहा है उसमें क्रेडिट आ रहा है तो पैसा मिलेगा। जिन लाभार्थी का अप्रूव बाय एजेंसी का इसमें डेट शो नहीं कर रहा है, क्रिएटेड आ रहा है तो पैसा नहीं मिलेगा। आप लोग कमेंट करके बता दीजिएगा कि आपके स्टेटस पर अप्रूव बाय एजेंसी की डेट शो कर रहा है कि नहीं, क्रिएटेड आ रहा है, रिजेक्ट आ रहा है या अपडेट आ रहा है। अगर आपका इसमें अपडेट आ रहा है, इसमें डेट शो कर रहा है या नहीं कर रहा है, इसमें कोई मतलब नहीं है। अपडेट वाले सभी लाभार्थी को पैसा मिल जाएगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर अगर आप सभी को और भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो मुझे कमेंट डाल दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।